क्या लड़के सिर्फ सेक्स करने के लिए प्यार करते हैं? ये जो लड़के ड्रामे करते हैं, चाँद तारे और गाने और ये वो, क्या सिर्फ अल्टीमेट एम उनका सेक्स होता है? क्या ये कितना सच कितना सही है? क्या सिर्फ शादी से पहले ये सारे बहाने होते हैं, झूठी चीज़ें होती हैं just to get a female body and sex? चलिए बात करते हैं। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करें और ऐसी बहुत सारी वीडियोस के लिए कनेक्टेड रहें। देखो, जब मैं लव की बात कर रही हूँ तो वो मेल या फीमेल कोई भी हो, शादीशुदा हो नहीं हो, अनमैरिड हो, सबके लिए प्यार उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना किसी भी बंदे के लिए है। Love is everything that you need. हाँ, लड़कों में कहीं ना कहीं पोटेंशियल, क्योंकि वो सेक्स के थॉट्स फीलिंग्स उनके अंदर ऑटोमेटिकली थोड़ी सी ज़्यादा होती हैं, तो उनका अट्रैक्शन उस डायरेक्शन में चला जाता है। ये वो एज है जब उनका टेस्टोस्टेरोन लेवल हाईएस्ट पीक पे होता है, उनके हार्मोन्स हाईएस्ट पीक पे होते हैं, तो फीमेल की और बातें जैसी उसे अट्रैक्टिव लगने लगती हैं, डेफिनेटली उनकी बॉडी की तरफ क्रेविंग भी बढ़ जाती है, तो वो कहीं ना कहीं सेक्सुअली ज़्यादा इंक्लाइन होने लगते हैं। बट ऐसा हर पुरुष में नहीं होता। बहुत सारे ऐसे मेल्स हैं जो प्यार अपनी फीलिंग के लिए करते हैं, प्यार अपनी बातें शेयर करने के लिए करते हैं, प्यार के साथ वो लाइफ में ग्रोथ करते हैं, अपने करियर को आगे लेके जाते हैं, अपने पार्टनर के डेवलपमेंट पे ध्यान देते हैं और फ्यूचर को भी अच्छे से प्लान कर पाते हैं। बहुत बार लोग इमोशनल सपोर्ट के लिए भी लव में इन्वॉल्व होते हैं, इसलिए ये सिंपल सा टैग दे देना कि लड़के सिर्फ सेक्स के लिए इन्वॉल्व होते हैं, that is a bigger myth. Yes, sex come in the way कि जहां आप धीरे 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 एक दूसरे को जानने जा रहे हो, धीरे धीरे एक दूसरे से इंटीमेट हो रहे हो, वहाँ जैसे आप बात करते हो कि आपको सेक्स मिल रहा है या आप इंटीमेट, आप किस कर रहे हो, तो वो धीरे धीरे आपकी बॉन्डिंग को इंक्रीज करता है, आपको एक दूसरे को एक्सेप्टेंस की डायरेक्शन में ले जाता है। बट इसका ये मतलब नहीं है कि लड़के सिर्फ सेक्स उनका प्राइमरी गोल होता है और वो यूज एंड थ्रो करते हैं। Yes, there are some males जिनका सिर्फ ध्यान ही इसी तरह से है और वो लाइफ में आगे जाके डेफिनेटली गलत डायरेक्शन में भी जाते हैं, बट हर किसी पे ये टैग लगाना बिल्कुल ठीक नहीं है। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करें और आपका क्या ओपिनियन है ज़रूर उसे कमेंट सेक्शन में लिख भेजें।